सर्दियाँ स्टार्ट होते ही कुछ गर्मा गर्म स्पाइसी खाने का सभी का मन होने लगता है। तो आज की रेसिपी बिल्कुल परफेक्ट है सर्दियों के हिसाब से, जो कि बनने में बहुत ही आसान है और खाने में भी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। तो आज की रेसिपी है समोसा रोल, जो कि सभी को पसंद आता है। तो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब? आई होप आप लोग बहुत अच्छे होंगे। और आज की रेसिपी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और आसानी से बनने वाली रेसिपी है। तो एंजॉय करिए और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। अगर चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो देखिए यहाँ पे हमने आलू लिया है, आलू नए वाले हैं इसलिए हमने इसको छील लिया है, क्योंकि इसको बॉयल करने के बाद छीलने में थोड़ा डिफ़िकल्टी होती है, तो हमने इसको पहले से ही छील लिया है। तो ये बहुत ही ईजी से ईजी होता है। तो देखिए हमने आलू को छील के काट के कुकर में रख दिया है और इसमें पानी डाल के इसको गैस पे रख देंगे पकने के लिए। फिर हमने यहाँ पे देखिए एक पैन में Maida लिया है। जब तक हमारा आलू पक रहा है तब तक हम समोसे का डो बना लेते हैं। तो हमने Maida लिया है, मैदे में हमने यहाँ पे नमक डाल दिया है। Maida आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हैं। फिर हमने यहाँ पे देखिए दो पिंच यहाँ Mangrail लिया है। फिर यहाँ पे आधा चम्मच के करीब Ajwain लिया है। उसको अच्छे से हाथ पे रब करके फिर हम इसमें डालेंगे। तो हमने इसमें Ajwain भी डाल दिया है। फिर हमने देखिए यहाँ पे oil लिया है। इसमें अच्छे से मोयम के लिए हमने oil का यूज़ किया है। oil हमने करीब पाँच चम्मच लिया है। oil आपको इतना लेना है कि जब आप मैदे को बहुत अच्छे से इसमें मिक्स करें तो आपका Maida इस तरीके से देखिए बंधने लगे, तो इसके मतलब oil आपका बिल्कुल परफेक्ट है। तो हम oil इसको अच्छे से बिल्कुल मिक्स कर दिए हैं oil को और Maida को। फिर हम इसमें बहुत थोड़ा थोड़ा पानी डाल के इसको गूँथेंगे, क्योंकि बिल्कुल आपको टाइट डो चाहिए। अगर आपका डो सॉफ्ट रहेगा तो आपका जो समोसा है वो भी बहुत सॉफ्ट बनेगा। तो हम देखिए हाथ में लेके बहुत थोड़ा थोड़ा पानी इसमें डाल रहे हैं और बिल्कुल देखिए जब आपका Maida इस तरीके से हो जाए कि सारे मैदे इकट्ठे हो जाए, फिर आपको पानी नहीं डालना है। फिर आपको इसको अच्छे से गूँथने पे ध्यान देना है और उसको बहुत अच्छे से गूँथना है। फिर देखिए इसको हमने गूँथ दिया और इसको हमने रेस्ट होने के लिए रख देना है करीब बीस मिनट तक। तब तक जो हमने आलू का जो stuffing है वो तैयार करेंगे और Maida तब तक अच्छे से रेस्ट भी हो जाएगा, तो आपके समोसे बहुत ही अच्छे क्रंची बनेंगे। तो देखिए आलू भी बहुत अच्छे से पक गया है। फिर हम इसको छान लेंगे। छान के फिर इसको एक हमने थाली में रख दिया है। फिर इसके बाद हम इस यहाँ पे इसको मैसर से बहुत अच्छे से मैश कर लेंगे, क्योंकि ये गर्म रहेगा तो बहुत अच्छे से मैश हो जाता है। तो हम इसको देखिए मैश कर लेंगे। फिर हमने यहाँ एक कढ़ाई लिया है। कढ़ाई में कढ़ाई बहुत अच्छे से गर्म हो गया था।
तो फिर हमने इसमें oil डाला है। फिर उसके बाद हमें इसमें तड़के के लिए यहाँ पे panchphoran डालेंगे। सिर्फ हमने यहाँ पे केवल अभी panchphoran डालना है। फिर उसके बाद जो हमने यहाँ पे आलू जो अच्छे से मैश करके रखा था उसको हम डाल देंगे। बाकी की सारी चीज़ें हम अभी ऊपर से डालेंगे, क्योंकि तेल में क्या होता है वो हल्का सा इसमें जलने लगता है। तो पहले हम आलू डाल देंगे, फिर हम इसमें सारी चीज़ें अब ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसमें नमक डाले हैं, फिर उसके बाद हमने एक चम्मच के करीब इसमें हल्दी डाला है। फिर यहाँ पे हमने Garam masala लिया था, एक चम्मच Garam masala, एक चम्मच Dhaniya powder. फिर यहाँ पे देखिए ये घर का Aamchur powder है, तो हमने आधा चम्मच के करीब यहाँ पे Aamchur powder, आधा चम्मच के करीब इसमें लाल मिर्च पाउडर डाला है। यहाँ लाल मिर्च पाउडर तीखे वाला है, इसलिए हमने आधा चम्मच यूज किया है। अगर आप हरा लाल मिर्च का यूज कर रहे हैं तो आप लाल मिर्च, हरा मिर्च का यूज कर रहे हैं तो लाल मिर्च आप स्किप भी कर सकते हैं। फिर यहाँ हमने kasuri methi डाला है, जिससे कि फ्लेवर बहुत ही ज़्यादा इन्हेंस हो जाता है। तो देखिए सारी चीज़ें हमने डाल के इसको अच्छे से मिक्स कर दिया है। फिर हमने इस समय लहसुन के हरे हरे पत्ते और धनिया की पत्ती इसको बारीक काट के रखा था, तो इसको भी हम इसमें डाल देंगे, जिससे बिल्कुल चटपटा सा बिल्कुल stuffing बनके बिल्कुल तैयार हो गया है आलू का। फिर इसके बाद हम फ्लेम को ऑफ़ कर देंगे और इसको हल्का सा ठंडा हो जाने देंगे। जब ये ठंडा हो जाएगा फिर हम इसमें दो बड़े चम्मच के करीब हम इसमें कॉर्नफ्लोर डालेंगे। कॉर्नफ्लोर से क्या होता है कि जो आलू की जो बाइंडिंग होती है वो बहुत अच्छी हो जाती है और आलू आपका बिल्कुल भी नहीं निकलता है समोसे में से। तो हमने यहाँ देखिए दो चम्मच के करीब हम इसमें कॉर्नफ्लोर डाल देंगे और इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और कॉर्नफ्लोर कर इसमें मिक्स करने के बाद देखिए आपका जो stuffing है वो बहुत अच्छे से बन के बिल्कुल तैयार हो गया है। यहाँ देखिए हमने इसको निकाल दिया है और इसको थोड़ी देर के लिए हम ठंडा होने देंगे। तब तक हमारा जो Maida है उसको हम चेक कर लेते हैं। तो देखिए Maida बिल्कुल बहुत अच्छे से इसमें रेस्ट हो गया है और ये बहुत अच्छे से सेट हो गया है। तो देखिए ये हल्का हल्का सॉफ्ट भी हो गया है। तो हम इसको थोड़ा सा और अच्छे से इसको गूँथ लेंगे, क्योंकि रेस्ट होने के बाद ये इसको गूँथेंगे तो ये बहुत अच्छे से बिल्कुल सॉफ्ट डो बन जाएगा। तो यहाँ देखिए हमने मैदे को और अच्छे से गूँथ लिया है। फिर हम यहाँ पे एक चाकू की हेल्प से इसको बराबर बराबर हिस्से में काट लेंगे। तो हमने इसको तीन बराबर हिस्से में काटा है, क्योंकि चार काटने पे ये छोटा हो जा रहा था, तो हमने इसको तीन बराबर हिस्से में काटा है। तो आप चाहे तो इसको हाथ से भी ऐसे बराबर बराबर अलग कर सकते हैं। तो देखिए हमने यहाँ पे इसको बराबर कर लिया है। अब हम पहले एक दो चम्मच Maida लेंगे तो और इसका बिल्कुल गाढ़ा एक स्लरी बनाएंगे और जो इसको मैदे को बाइंड करने में हेल्प करेगा। तो स्लरी भी बन के तैयार हो गया है। अब हम इसको बेलेंगे और इसको बहुत ज़्यादा मोटा भी नहीं बेलना है और बहुत ज़्यादा पतला नहीं, बिल्कुल मीडियम इसको जिस तरीके से आप रोटी बनाते हैं उससे थोड़ा सा आपको इसको मोटा बेलना है। तो हमने देखिए इसमें थोड़ा थोड़ा जो Maida है उसको स्प्रेड करके, सूखे मैदे को स्प्रेड करके इसको बहुत अच्छे से बेलेंगे और इसको इतना बड़ा बेलेंगे कि बिल्कुल एक चकला के बराबर बेलेंगे। तो यहाँ देखिए हम इसको धीरे धीरे इस तरीके से बेलते जा रहे हैं। अगर आपका Maida थोड़ा सा अच्छे से सेट हुआ रहेगा तो ये बहुत अच्छे से बेला जाएगा और बिल्कुल भी इसमें स्ट्रेची नहीं होगा। तो हमने थोड़ा थोड़ा इसमें सूखा Maida स्प्रेड करके इसको बहुत अच्छे से बिल्कुल बेल लिया है और ये बिल्कुल ही चकले के बराबर है। थोड़ा कहीं अगर आपको इसमें ये बराबर ना हो तो आप चाकू के हेल्प से बिल्कुल इसको बराबर काटेंगे तो इसका क्या होता है कि ये बहुत ही अच्छा बिल्कुल एक शेप बन के तैयार होता है। तो आप इस तरीके से छोटा सा कटोरी ले लीजिए। अगर कटोरी इस तरीके से छोटा सा ना हो तो आप ग्लास भी ले सकते हैं। उसको यहाँ बीच में रख दीजिए। फिर उसके बाद जो हमने ये स्टफिंग बनाई थी आलू की, उसको हम इस तरीके से चारों तरफ अच्छे से फैला देंगे और बहुत मोटा लेयर नहीं करना है, पतला ही लेयर फैलाना है। तो हम इसको देखिए पहले तो चम्मच की हेल्प से इसको बहुत अच्छे से फैलाएंगे, फिर ऐसे हाथ से इसको अच्छे से बिल्कुल दबा दबा के सेट कर देंगे ताकि छानने में ये निकले ना। तो हमने देखिए ये आलू था अच्छे से बिल्कुल उसको फैला दिया। फिर हम कटोरी को इसको हटा देंगे और इसको जिस तरीके से हम पिज़्ज़ा को काटते हैं उस तरीके से अगर आपके पास पिज़्ज़ा कटर हो तो पिज़्ज़ा कटर से, नहीं तो आप इसको चाकू के हेल्प से भी काट सकते हैं। तो देखिए हम इसको चाकू से काटेंगे और इसको हम इसको करीब हमने सोलह पीस में काटा था, जो कि बहुत ही अच्छे से बन गया था। तो देखिए हम इसको इस तरीके से चारों तरफ से आराम आराम से इसको काट लेंगे। आप चाहे तो अपने हिसाब से इसका साइज़ बड़ा भी कर सकते हैं। आप इसको अगर बहुत पतला आपको नहीं बनाना है तो आप इसको साइज़ थोड़ा सा साइज़ बड़ा भी कर सकते हैं। बट हमने देखिए इसको सोलह पीस में काट लिया था। अब जो ये जो स्लरी है इसको हम इसमें बीच में लगाएंगे और ये बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। अगर इसे आप नहीं लगाएंगे तो ये खुल जाएगा और तेल में आपका पूरा ये आलू जो है वो निकल जाएगा। तो देखिए फिर हमने अच्छे से जो स्लरी है उसको लगा दिया है। फिर जो बाहर के साइड से, उसके साइड से हम धीरे धीरे इसको पतला पतला इस तरीके से फोल्ड करते जाएंगे तो एक बहुत ही अच्छा शेप बन के तैयार हो जाएगा समोसा रोल का। तो इस तरीके से ये बहुत ही आसानी से बन गया था, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं हुआ था। अगर आप इस तरीके से बनाएँगे तो आपको इसको बनाने में कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। और कॉर्नफ्लोर डालने से क्या होता है, जो आपकी जो स्टफिंग में जो आलू की जो बाइंडिंग होती है, वो बहुत अच्छे से बाइंड हो जाता है तो उसको खुलने का भी कोई प्रॉब्लम नहीं रहता है। तो देखिए यहाँ हमने अच्छे से पूरा समोसा रोल बना के तैयार कर लिया है और oil भी अच्छे से गर्म हो गया है। अब हम इसको फ्राई करेंगे। तो इसको पहले हाई फ्लेम पे तेल गरम कर लेते हैं, फिर मीडियम फ्लेम पे इसको फ्राई करते हैं। तो इसको डालने के बाद हमको इसको बिल्कुल भी टच नहीं करना है। जब आपको लगे कि नीचे से ये हल्का हल्का ब्राउन होने लगा है, फिर हम इसको टच करेंगे और इसको मीडियम फ्लेम पे ही फ्राई करेंगे। तो देखिए बहुत ही अच्छे से, बहुत ही क्रंची ये बनके बिल्कुल तैयार हुआ था। तो यहाँ देखिए समोसा रोल बिल्कुल अच्छा से कलर भी बहुत अच्छा आया है और बहुत अच्छे से पक भी गया है। तो ऐसे ही और जो हमने रोल बना के रखे थे उसको भी फ्राई कर लेंगे। और इसको मीडियम फ्लेम पे फ्राई करने से क्या होता है, ये बहुत ही क्रंची बन के तैयार होता है। तो कैसी लगी आप लोगों को हमारी रेसिपी, आप लोग ज़रूर बताइएगा। तो चलिए हम आपको दिखाते हैं कि देखिए ये कितना क्रंची बना है। हमने जस्ट इसको ऐसे हल्का सा प्रेस किया तो ये तुरंत से निकल गया और ये बहुत ही ज़्यादा क्रंची बना था और बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बना था। तो कैसी लगी आप लोगों को हमारी रेसिपी ज़रूर बताइएगा और एक बार ये रेसिपी घर में ज़रूर ट्राई करिएगा। I hope आपके यहाँ सबको पसंद आएगा, ख़ास करके ये बच्चों को तो बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगा। तो अगर आप लोगों को हमारी रेसिपी पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी नहीं भूलिएगा। लाइक करिएगा, शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा और वीडियो को एंजॉय करिए। Thank you.